हेलो ऑफिसर्स, सुप्रभात सभी को। Good morning to all of you. कहा जाता है कि कोई भी लक्ष्य मनुष्य के साहस से बड़ा नहीं और हारा वही जो दिल से लड़ा नहीं। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। सत्तरवीं bpsc की तैयारी कर रहे आप सभी साथियों का मैं अंकित सिंह Apni Pathshala के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर विशेष और हार्दिक स्वागत कर रहा हूं। साथियों, आज से यहाँ पर आपकी प्रैक्टिस सेट की क्लास स्टार्ट हो रही है। देखिए, आपने सुना होगा कि प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। अरे मैं कहता हूं कि perfect practice makes man perfect. जब आपकी प्रैक्टिस परफेक्ट होगी, शानदार होगी, टू द पॉइंट होगी, तब आपके सिलेक्शन के चांसेस सबसे ज़्यादा बढ़ जाते हैं। हम क्या करेंगे कि विज्ञान के छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट को आपको प्रश्नों के माध्यम से सिखाते रहेंगे और आप एक अच्छा स्कोर कर सकें। इसके लिए आप लोगों के साथ बहुत मजबूती से प्रयास किया जाएगा। देखिए, अगर विज्ञान विषय की भूमिका की बात करें, साइंस और टेक्नोलॉजी की भूमिका की साथियों अगर हम बात करें, तो अगर आपकी पीटी परीक्षा की बात करें, प्रारंभिक परीक्षा में 25 से 30 क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अभी अगर हाल की परीक्षा की बात करें, उनहत्तरवीं bpsc की ही बात करें, तो यहां पर आपसे 30 क्वेश्चन पूछा गया, जहां पर 8 से 10 क्वेश्चन आप लोग देख पाओगे टेक्नोलॉजी वाले पार्ट से पूछा गया। यानी कि bpsc हमसे ये कहना चाहती है कि टेक्नोलॉजी वाले पार्ट पर शुरू से ध्यान देने की आवश्यकता है। और अगर मुख्य परीक्षा की बात करें, जो जीएस सेकंड का हमारा पेपर होता है, उसका सेक्शन थर्ड अगर आप लोग देखते हैं तो वहां सीधे तौर पर 72 नंबर का साथियों क्वेश्चन पूछा जाता है। जीएस अगर फर्स्ट की बात करते हैं, उसका सेक्शन अगर सेकंड की बात करते हैं, तो वहां पर आप देखेंगे साइंस और टेक्नोलॉजी के करंट के मुद्दे से लगभग 38 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है। और ऐ-, ऐसा लगातार देखा जा रहा है, पिछले 3-4 बार से साथियों ऐसा देखा जा रहा है कि एक ना एक हिस्से, कोई ना कोई एक हिस्से आपके साइंस और टेक्नोलॉजी वाले पार्ट से पूछा जाता है। मतलब मुख्य परीक्षा में ये मानकर चलिएगा कि 72 एक तरफ आपको दिखा, अड़तीस क्वेश्चन, अड़तीस नंबर एक तरफ आपको दिखाई दिया, और इससे का अगर 100 नंबर जोड़े तो आपकी मुख्य परीक्षा में कुल मिलाकर 210 नंबर की भागीदारी साइंस और टेक्नोलॉजी की है। तो ये मानकर चलिएगा कि ये सब्जेक्ट आपको आपकी सफलता की राह में सबसे मजबूत कड़ी के रूप में दिखाई देगा। इसलिए हम आप लोगों से पहले ही बता देना चाहेंगे कि जो भी चीजें आप लोगों को यहां पर बताई जाए, पढ़ाई जाए, सिखाई जाए, उसे अपने नोटबुक में नोट भी आप लोग करते चलिएगा। तो अपेक्षा आपसे यही है, आपसे आशा यही है कि आप सेशन शुरू होने के दौरान हमेशा क्या करेंगे, नोटबुक और पेन लेकर तैयार मिलेंगे। ठीक, चलिए आज के अपने इस सेशन की हम शुरुआत करना चाहेंगे। पहला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन बोर्ड पर लग चुका है। अब ये क्वेश्चन मिरर से पूछा गया, दर्पण से पूछा गया। From which mirror at whatever distance you stand up does your reflection Always appear straight. किस दर्पण से आप चाहे कितनी ही दूरी पर खड़े हो आपका प्रतिबिंब सदैव सीधा बनता है? केवल समतल, केवल अवतल, केवल उत्तल या समतल तथा उत्तल दोनों? बताएं इस प्रश्न का जवाब क्या होगा। सूरज, सतेंद्र, हेमा गौतम, पार्थ, शकील, मोहित, अर्पित, सभी का स्वागत है। हाँ, सभी का स्वागत है भाई। यूपीपीएससी वालों के लिए क्लास भाई आपकी शाम को चलती है, ठीक, आपकी क्लास शाम को चलती है, वो क्लास लगातार चलती ही रहेगी। इस प्रश्न का जवाब दीजिए, क्या होगा इस प्रश्न का बिल्कुल सही और सटीक जवाब। देखिए यहां पर अगर आपसे क्वेश्चन दर्पण से पूछा गया तो सबसे पहले थोड़ी सी चर्चा आप लोगों से दर्पण के बारे में करना चाहेंगे, क्योंकि जब आप इसके बेसिक को समझोगे और ये जानोगे कि दर्पण से अब तक हमारी परीक्षा में कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं, तो फिर प्रश्नों का उत्तर करना आगे चलकर काफी आसान हो जाएगा। ठीक, ध्यान से यहां पर आप लोग देखिएगा। हम सबसे पहले बात किसकी करना चाहेंगे? दर्पण की बात करना चाहेंगे, मिरर की बात करना चाहेंगे। ठीक, चलिए देखिए दर्पण को हम दो भागों में बांटते हैं। कितने भागों में? इसके दो भाग होते हैं। एक तो आप देख पाओगे समतल दर्पण को, ठीक, समतल दर्पण, समतल दर्पण यानी कि प्लेन मिरर की साथियों बात करेगा, और एक होता है इसका अलग पार्ट होता है जिसके रूप में हम गोलीय दर्पण को शामिल करते हैं। ठीक, ध्यान से देखिएगा, <clears throat> हमने बताया समतल दर्पण, दूसरा कौन सा हो जाएगा? गोलीय दर्पण, यानी यहां पर आप स्फेरिकल मिरर इसे आप लोग कह सकते हैं। ठीक, ध्यान से इसे आप लोग देखिएगा। अब इसी स्फेरिकल मिरर में हम लोग किसे शामिल करते हैं? अवतल दर्पण को शामिल करते हैं। अवतल यानी कि इसे इंग्लिश में क्या पढ़ते हैं? कॉनकेव मिरर साथियों पढ़ा जाता है, कॉनकेव मिरर। ठीक, और यहीं पर हम किसे शामिल करते हैं? उत्तल दर्पण को शामिल करते हैं। उत्तल दर्पण जिसे अंग्रेजी में क्या पढ़ा जाएगा? कॉन्वेक्स मिरर पढ़ा जाएगा, कॉन्वेक्स मिरर। ठीक, अब यहां पर क्या करें, थोड़ा थोड़ा उपयोग इनका देख लेते हैं, एक बार समझ लेते हैं कि इन दर्पणों का उपयोग कहां पर किया जाता है। हमारे घरों में साथियों जो शीशा लगा होता है ना, वो कौन से दर्पण का होता है? वो समतल दर्पण का ही होता है, जिसकी एक सतह परावर्तक सतह के रूप में होती है और दूसरी ओर इस पर चांदी से या पारे से कलई किया जाता है। तो इस बात को भी आप लोग नोट लगा के लिखिएगा जब आप लोगों से प्रश्न पूछेगा। ठीक, शीशा बनाने के लिए यानी कि एक ऐसा दर्पण बनाने के लिए जिसके माध्यम से हम अपने चेहरे का प्रतिबिंब देख सकें, उसके लिए किया क्या जाएगा? समतल दर्पण में आप कह सकते हैं कि एक सतह तो उसकी समतल और परावर्तक होगी, जबकि दूसरी सतह पर चाहे चांदी की बात करेगा चाहे पारे की बात करेगा, इसका लेपन किया जाता है। और इसी के साथ साथ सिल्वर नाइट्रेट भी याद रख लीजिएगा, कभी-कभी इनके ऊपर सिल्वर नाइट्रेट का भी लेपन साथियों किया जाता है। किसका? सिल्वर नाइट्रेट का, ध्यान से देखिएगा। अब चांदी के कई सारे यौगिक होते हैं जहां से क्वेश्चन पूछता है, जैसे सिल्वर नाइट्रेट की ही बात करें, इसके साथ साथ सिल्वर आयोडाइड की बात करें, सिल्वर ब्रोमाइड की बात करें, सिल्वर क्रोमाइड की बात, सिल्वर क्लोराइड की बात करें। यदि आपको जानकारी है तो जल्दी से आप लोग बता दीजिएगा कि यहां पर जो सिल्वर ब्रोमाइड होता है उसका प्रयोग कहां पर देखा जाता है, समझ पा रहे हैं। चलिए सीसा, और एक और यंत्र होता है जिसे हम परिदर्शी के रूप में जानते हैं। परिदर्शी यानी कि इसे इंग्लिश में पेरिस्कोप कहा जाता है। क्या कहते हैं? पेरिस्कोप साथियों इसे कहते हैं। ध्यान से इसे देखिएगा, परिदर्शी जिसे इंग्लिश में क्या पढ़ा जाता है? पेरिस्कोप पढ़ा जाता है। क्या है ये? ध्यान से इसे आप लोग सुनिएगा। ये एक प्रकार की ऐसी मशीन है, एक प्रकार का ऐसा यंत्र होता है जिसका प्रयोग बंकर में छुपे सैनिकों को देखने में किया जाता है। एक प्रकार की ऐसी मशीन जिसका प्रयोग साथियों पनडुब्बियों में किया जाता है बाहर की चीजों को देखने के लिए। यहां पर समतल दर्पण का ही साथियों प्रयोग किया जाएगा। तुम्हारे घरों में जो शीशा होता है और एक मशीन का हमने नाम आप लोगों को बताया परिदर्शी, जिसको पेरिस्कोप कहा जाता है, इन दोनों में समतल दर्पण का ही प्रयोग किया जाता है। बात करेंगे गोली दर्पण की। उन गोली दर्पण में अगर हम अवतल दर्पण की बात आप लोगों से करें तो लिखिएगा सर्च लाइट में, जैसे कि टॉर्च में। इसके साथ साथ आप कह सकते हैं कि गाड़ियों की जो हेडलाइट है, गाड़ियों की हेडलाइट में, साथ ही साथ यहां पर आप लोग नोट जरूर करके लिखिएगा, चाहे की बात करेगा दाढ़ी बनाने वाले उप, दाढ़ी बनाने वाले शीशे के रूप में, या नाक, कान और गले की जांच में, नाक हो, कान हो, गले की इत्यादि की जांच के लिए डॉक्टर किस दर्पण का प्रयोग करते हैं साथियों? अवतल दर्पण का ही प्रयोग करते हैं। जबकि उत्तल दर्पण की बात करेगा, ध्यान रखिएगा साइड मिरर के रूप में, साइड मिरर के रूप में उत्तल दर्पण का ही साथियों प्रयोग करते हैं। इसके साथ साथ आप देखेंगे तो यहां पर अगर आप लोगों की स्ट्रीट लैंप की बात बताएं तो इसे भी आप लोग जरूर छाप कर रखिएगा। तो साइड मिरर और स्ट्रीट लैंप के रूप में अगर आप देखेंगे तो उत्तल दर्पण का ही साथियों प्रयोग किया जाता है। समझ पा रहे हैं आप लोग? अब आपके दिमाग में एक प्रश्न आना चाहिए कि सर ये बताइए कि हम समतल दर्पण, अवतल दर्पण और ये उत्तल दर्पण को पहचाने कैसे? जैसे मान लीजिए कि एक ही जगह पर समतल, अवतल और उत्तल दर्पण रखे गए हैं। अब इन्हें देखकर कैसे पहचाने साथियों? जब आपका प्रतिबिंब, अगर आपकी, अगर ये प्रतिबिंब आपका बिल्कुल वस्तु के आकार के बराबर दिखता है तो दर्पण कैसा होगा? जैसे मान लीजिए कि आप उसके सामने एक उंगली इस तरीके से लाइएगा, यदि आपकी उंगली का प्रतिबिंब बिल्कुल इसके बराबर बनता है, इसके जैसा बनता है, तो ये मान लीजिएगा कि दर्पण कैसा वाला होगा? समतल वाला होगा। लेकिन अगर प्रतिबिंब बड़ा बनता है तो दर्पण कैसा है? अवतल, और एक छोटा बनता है तो दर्पण कौन सा होगा? उत्तल दर्पण। ये उत्तल दर्पण की खासियत क्या होती है कि बड़े से क्षेत्रफल को, बड़े से एरिया को एक छोटे से क्षेत्र में दिखाने की क्षमता होती है। ये भी आपके दिमाग में प्रश्न आना चाहिए कि सर यहां पर स्ट्रीट लैंप में क्यों इसका प्रयोग किया जाता है, क्या इसकी प्रकृति अपसारी होती है? बिल्कुल ध्यान से समझ लीजिएगा। ये जो साथियों उत्तल दर्पण होता है ना, इसकी प्रकृति क्या होती है? इसकी साथियों प्रकृति होती है अपसारी। यहां पर मैं लिखना चाहूंगा इसकी प्रकृति होती है अपसारी। अपसारी का मतलब है प्रकाश की किरणों को फैलाना, यानी कि अगर स्ट्रीट लैंप में किसी ऐसे दर्पण का प्रयोग किया जाए जो प्रकाश की किरणों को फैलाएगा तो इसका मतलब यह है कि वो जो जगह होगी, वो जो एरिया होगा, वो ज्यादा प्रकाशित होगा। आपके दिमाग में ये प्रश्न आना चाहिए ना कि भाई जो डॉक्टर होते हैं रोगी के नाक, कान, दांत और गले की जांच के लिए अवतल दर्पण का ही प्रयोग क्यों करते हैं? तो हमने इसका जवाब आप लोगों को दे दिया। क्यों करते हैं? क्योंकि इसके माध्यम से किसी वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है। ये भी आपके दिमाग में साथियों प्रश्न आना चाहिए कि हेडलाइट में ही इसका प्रयोग क्यों करते हैं, क्योंकि ये समानांतर प्रकाश पुंज भेजता है। इसकी प्रकृति आपने अभी देखा, उत्तल दर्पण की प्रकृति हमने अपसारी आप लोगों को बताया, इसकी प्रकृति आप लोग अभिसारी लिख लीजिएगा। अभिसारी का मतलब ये प्रकाश की किरणों को सिकोड़ने का काम करेगा। तो ये कंप्लीट जानकारी है दर्पण से संबंधित, ये सारी बातें आपको हमने बता दिया। हमने यहां पर पूरा कॉन्सेप्ट भी आप लोगों का क्लियर करवा दिया। अब आपके दिमाग में दर्पण से संबंधित एक इमेज बन चुकी होगी, समझ पा रहे हैं? मतलब एक ऐसी बातें आप अब एडजस्ट कर पाएंगे, समझ पाएंगे कि यहां पर कहां कहां पर इनका प्रयोग किया जाता है और क्यों किया जाता है। देखिए, जब आप क्यों जैसे शब्दों का उत्तर जानने का प्रयास करते हैं तो इसका मतलब यह है कि अब आप बेहतरीन तरीके से बातों को सीखते हैं। अब बात करते हैं इस प्रश्न के जवाब का। तो इस प्रश्न का जवाब साथियों ऑप्शन नंबर डी में लिखा है। क्या होगा? समतल और उत्तल दोनों। ध्यान से देखिएगा, एक प्रकार का ऐसा दर्पण, ठीक, आप चाहे कितनी ही दूरी पर क्यों ना खड़े हों, आपका प्रतिबिंब हमेशा सीधा बनेगा। तो समतल के साथ साथ उत्तल, ये दोनों दर्पणों की विशेषता क्या होती है? इन मिरर्स की साथियों विशेषता ये होती है, ये हमेशा किसी वस्तु का प्रतिबिंब सीधा ही बनाते हैं। समझ पा रहे हैं? तो पूरी बातें आप लोगों को हमने बता दी। हमारी परीक्षाओं में दर्पणों के उपयोग से क्वेश्चन खूब पूछा जाता है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ ले चलते हैं, बात करते हैं प्रश्न संख्या दूसरे की। ध्यान से देखिएगा, हमारे घरों में जो विद्युत की सप्लाई की जाती है वह कितने वोल्ट तथा कितने हर्ट्ज पर होती है? ध्यान से बताइएगा। 220 वोल्ट 50 हर्ट्ज, दो सौ, 200 वोल्ट यहां पर 25 हर्ट्ज लिखा गया, 300 वोल्ट 50 हर्ट्ज लिखा गया और 500 वोल्ट और 60 हर्ट्ज लिखा गया है। इस प्रश्न का जवाब दीजिएगा, क्या होगा इस दूसरे प्रश्न का बिल्कुल सही और सटीक जवाब? क्या बताएंगे इस प्रश्न का जवाब क्या होगा आप लोगों का? ध्यान से देखिएगा और प्रश्न का जवाब कीजिएगा। At how many volts and hertz is the electricity supply to our homes? जल्दी से बताइए इस प्रश्न का जवाब क्या होगा। ध्यान से आप सभी लोग ऐसे प्रश्नों का उत्तर करिएगा, ठीक। चलिए ध्यान से देखिए, इस प्रश्न का जवाब होगा option number A. Option number A इस प्रश्न का बिल्कुल सही और सटीक जवाब होगा। 220 वोल्ट और क्या बताएंगे, 50 हर्ट्ज बताएंगे। क्या बताएंगे? 220 वोल्ट और 50 हर्ट्ज बताएंगे। अगला क्वेश्चन दिखाएंगे, मोमबत्ती के जलने की प्रक्रिया में कौन सा अथवा कौन से परिवर्तन होते हैं? भौतिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन, दोनों कह रहा है कि रासायनिक और भौतिक दोनों प्रकार के परिवर्तन हो गए, या ऑप्शन नंबर डी कह रहा है कि इनमें से कोई नहीं। यहां पर आपको बताना है कि जब मोमबत्ती जलती है, ठीक, उस दौरान कौन सा परिवर्तन होगा। देखिए, एक प्रकार का होता है भौतिक परिवर्तन, एक होता है रासायनिक परिवर्तन। चलिए एक बार इसे हम लोग समझते हैं, भौतिक परिवर्तन क्या है और रासायनिक परिवर्तन क्या है।
भौतिक परिवर्तन एक तरफ लिखिएगा, एक तरफ लिखिएगा रासायनिक परिवर्तन। रासायनिक परिवर्तन ध्यान से इसे आप लोग देखिएगा। देखिए ये भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन मतलब फिजिकल चेंज और केमिकल चेंज साथियों क्या होता है, एक बार इसे देखिएगा। अब इन्हें देखा किस प्रकार से जाता है, कोई नया पदार्थ बना या नहीं, क्या कोई नया पदार्थ बना या नहीं, इसके आधार पर हम इन परिवर्तनों को देखते हैं। तो एक तरफ हमने कहा आप लिख लीजिएगा भौतिक परिवर्तन, दूसरी तरफ हमने कहा आप लोग लिख लीजिएगा रासायनिक परिवर्तन को, केमिकल चेंजेज को लिखिएगा। हमने अभी अभी आप लोगों को बताया, क्या बताया कि कोई नया पदार्थ बना या नहीं, इस आधार पर हम भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन को देखते हैं। अगर बात करते हैं भौतिक परिवर्तन की, तो यहां पर कोई नया पदार्थ साथियों नहीं बनता है, कोई भी नया पदार्थ नहीं बनता, जबकि रासायनिक परिवर्तन के दौरान पदार्थ नया बनता है। भौतिक परिवर्तन की बात करते हैं साथियों, तो कारक हटा लेने पर, क्या कारक हटा लेने पर, कारक हटा लेने पर पहली अवस्था प्राप्त हो जाती है, पहली अवस्था प्राप्त हो जाती है। लेकिन यहां पर ध्यान से देखिएगा, रासायनिक परिवर्तन में कारक हटाने पर भी, कारक हटा लेने पर पहली अवस्था प्राप्त नहीं हो पाती है। कारक हटा लेने पर पहली अवस्था प्राप्त, पहली अवस्था नहीं प्राप्त हो पाती है। अब इसको एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं, नहीं प्राप्त हो पाती है। अब देखिए नहीं हो पाती है, जब इसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं तो चीजें आसान लगती हैं, ठीक, नहीं प्राप्त हो सकती है। ध्यान से इसे देखिएगा, जैसे यहां पर आप लोगों को हम बताएं, भौतिक परिवर्तन में एक एग्जाम्पल हम शामिल कर रहे हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर यहां पर समझिएगा बर्फ का गलना, ध्यान दीजिएगा बर्फ का गलना। अब आप कहेंगे सर ये कैसे भौतिक परिवर्तन होगा, आप लोगों को हम समझाना चाहेंगे। जैसे ये बताइए कोई बर्फ का टुकड़ा है ना, वो अगर पिघलेगा यानी कि उसकी ठोस अवस्था यानी कि जल की ठोस अवस्था अगर द्रव अवस्था में बदलेगी तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि उसको ऊष्मा देना पड़ेगा। ध्यान से समझिएगा, शिवानी, सुमित, अर्पित, विशाल, मोहित, हाँ संध्या, सोनी, सभी लोग ध्यान से ऐसे प्रश्नों का उत्तर दीजिएगा भाई। देखिए अगर हमने आप लोगों से कहा अगर बर्फ पिघलेगी तो उसे पिघलने के लिए ऊष्मा चाहिए, आपने अगर ऊष्मा दिया उस बर्फ के टुकड़े को तो उस बर्फ, वो बर्फ पिघल जाती है। लेकिन मान लीजिए कि जो आपने कारक वहां पर लिया, जैसे मान लीजिए आपने ऊष्मा उसे दिया तो बर्फ पिघल गई, लेकिन उस कारक को आप हटा लीजिए, ऊष्मा अगर निकाल लीजिए तो क्या फिर से आपको द्रव अवस्था से वो ठोस अवस्था मिल जाएगी?
बिल्कुल मिल जाएगी। ऐसा हो सकता है ना, फिर एक बार समझिएगा, हमने कहा कोई बर्फ का टुकड़ा है, वो तब पिघलेगा जब उसने कुछ ऊष्मा को अवशोषित किया होगा। भाई ऊष्मा उसको मिलेगी, हीट उसको मिलेगी, वह अपनी अवस्था को परिवर्तित कर देगा। लेकिन हम कह रहे हैं कि कारक हटा लीजिए, यानी कि ऊष्मा जो आपने दिया था उस ऊष्मा को निकाल लीजिए तो फिर से द्रव अवस्था ठोस में बदल जाएगी। लेकिन यहां पर समझिए, एग्जाम्पल के तौर पर आपको यहां पर समझाते हैं, जैसे कि कागज का जलना। किसको समझाते हैं? एग्जाम्पल हमने क्या लिया, कागज का जलना, और समझ रहे हैं कौन सा परिवर्तन हम यहां पर समझ रहे हैं, रासायनिक परिवर्तन। आप खुद सोचिए, अगर कागज को आपने जला दिया तो जो आपको राख वगैरह मिली होगी, क्या उसके माध्यम से वही पहली अवस्था आप प्राप्त कर सकते हो? नहीं प्राप्त कर सकते हो। इस प्रकार आप कह सकते हैं कि कागज का जलना कैसा परिवर्तन होगा साथियों, रासायनिक परिवर्तन होगा, जबकि बर्फ का गलना कैसा होगा, भौतिक परिवर्तन होगा। समझ पा रहे हैं? और अच्छे तरीके से अगर कुछ और एग्जाम्पल आप लोगों को हम समझाएं, जैसे रासायनिक परिवर्तन की ही बात आप लोगों से करें, जैसे खाने का पकना कह सकते हैं, फलों का पकना आप लोग कह सकते हैं, ये सभी साथियों कैसे परिवर्तन होंगे। दूध से दही का बनना, ये सभी कैसे परिवर्तन होंगे, ये सभी रासायनिक परिवर्तन होंगे। समझ लीजिएगा, परिवर्तन के बाद जो पदार्थ मिला होगा या जो बना होगा, अगर उससे पहली अवस्था प्राप्त हो जाती है तो उसे आप भौतिक परिवर्तन कहोगे, नहीं प्राप्त हो पाती है तो उसे आप क्या कहोगे, रासायनिक परिवर्तन कहोगे। बातें समझ में आ रही हैं? अब एग्जाम्पल के तौर पर आपने यहां पर दोनों बातों को अगर समझ लिया है तो अब भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन में कोई दिक्कत नहीं आएगी। एक बात और नोट लगा के हमारे साथ साथियों लिख लीजिएगा, मिश्रण का बनना। जब आप लोगों से क्वेश्चन पूछेगा कि मिश्रण का बनना ये कैसा साथियों परिवर्तन होगा, तो आपका जवाब आएगा भौतिक परिवर्तन। जैसे मान लीजिए कि एग्जाम्पल के तौर पर समझाते हैं, चीनी और पानी का घोल अगर बताएं और चीनी और पानी का अगर एक मिक्सचर साथियों तैयार हो गया, तो क्या पुनः हम चीनी और पानी को अलग अलग कर सकते हैं? बिल्कुल, वाष्पीकरण प्रक्रिया के माध्यम से चीनी और पानी को अलग अलग किया जा सकता है, मतलब पुरानी ही अवस्था प्राप्त किया जाएगा। तो जो कॉन्सेप्ट आप लोगों को मैंने यहां पर सिखाया साथियों, उसका प्रयोग अगर आप लोग करेंगे, उसे अगर आप लोग ध्यान में रखेंगे, तो ये मानकर चलिएगा कि आपका उत्तर कभी भी गलत नहीं हो सकता। तो हमने कहा मिश्रण का बनना साथियों भौतिक परिवर्तन होगा, जबकि यहां पर नोट लगा के लिखिएगा यौगिक का बनना, लिख लीजिएगा यौगिक का बनना एक प्रकार का कैसा परिवर्तन है, यौगिक का बनना साथियों ये एक प्रकार का रासायनिक परिवर्तन होगा। क्या चीजें आप लोगों को समझ में आ रही हैं? चलिए, तो एक बार जो यहां पर बातें आप लोगों को हमने बताई उसे आप लोग स्पष्ट कर लीजिएगा और नोट करके अपने नोटबुक में उतार लीजिएगा। अब यहां पर बात करते हैं साथियों प्रश्न की। जो प्रश्न पूछा गया ध्यान से यहां पर अब समझने वाली बात है। देखिए यहां पर लिखा है मोमबत्ती का जलना अगर मोमबत्ती का गलना लिखा होता, मोमबत्ती का गलना लिखा होता तो आप कह सकते हैं सर वो तो कैसा परिवर्तन है, भौतिक परिवर्तन। क्यों? क्योंकि गले हुए पदार्थ से, मोमबत्ती की गली हुई मात्रा से हम पुनः वही मोमबत्ती प्राप्त कर सकते हैं, ऐसा हो सकता है। लेकिन आप खुद समझिए, मोमबत्ती के जलने वाली प्रक्रिया की बात कर रहा है और समझिएगा मोमबत्ती जब जलती है तो कुछ मात्रा में वो गलती भी है, समझ पा रहे हैं? अब इसका मतलब हम इशारा क्या करना चाह रहे हैं कि मोमबत्ती जो जलती है उसमें भौतिक और रासायनिक दोनों प्रकार के परिवर्तन शामिल होते हैं। तो इस प्रकार इस प्रश्न का जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ए और बी दोनों। ध्यान से समझिए, ये वाले शब्द पर ध्यान दीजिएगा, मोमबत्ती के जलने की बात कर रहा था तो मोमबत्ती के जलने में तो दोनों परिवर्तन होता है, लेकिन अगर मोमबत्ती का गलना लिखता, यहां पर एग्जाम्पल के तौर पर मोमबत्ती का गलना भी आप लोग शामिल कर लीजिएगा। अगर आपसे मोमबत्ती का गलना पूछता तो ये ध्यान दीजिएगा वो तो भौतिक परिवर्तन होगा, लेकिन मोमबत्ती के जलने की बात करेगा तो ये कैसा भौतिक और रासायनिक दोनों परिवर्तन होगा। हमने कहा मोमबत्ती के जलने में मोमबत्ती के गलने की भी साथियों प्रक्रिया होती है, तो जो मोमबत्ती गली हुई होती है उसकी कुछ मात्रा से वही पहले वाले पदार्थ को आप प्राप्त कर सकते हो, वही पहली वाली अवस्था को प्राप्त कर सकते हो, लेकिन उसकी राख से, उसकी वाष्प से आप उस अवस्था को प्राप्त नहीं कर पाओगे। अगर ऐसा है तो ये समझ लीजिएगा कि ये वाले प्रश्न का जवाब ऑप्शन नंबर सी जो आपको दिया गया वो बिल्कुल सटीक जवाब होगा। समझ पा रहे हैं बातों को? चलिए इस बात का ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन लगाएंगे, अगले प्रश्न की तरफ ले चलते हैं, बात करेंगे प्रश्न संख्या चौथे की। ग्लूकोज को एथिल एल्कोहल में किस एंजाइम के माध्यम से बदल दिया जाता है? ध्यान से बताइएगा। अजय प्रताप, शकील, मोहित, शिवानी, पार्थ, प्रेमचंद्र, सभी लोग बताएं इस प्रश्न का जवाब क्या होगा। संजीव कुमार, ग्लूकोज को एथिल एल्कोहल में किस एंजाइम के माध्यम से बदला जाता है? ठीक, माल्टेज, इन्वर्टेज, जाइमेज, डाइस्टेज या उपर्युक्त में से कोई नहीं, या उपर्युक्त में से एक से अधिक। By which enzyme is glucose converted into ethyl alcohol? क्या होगा इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब? और ये प्रश्न ध्यान रखिएगा, परीक्षाओं में साथियों कई बार पूछा गया है। इस प्रश्न का जवाब क्या होगा? इस प्रश्न का जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा। पहली बात तो समझिएगा ये कहां पर पाया जाता है, तो ईस्ट की ईस्ट की कोशिकाओं में आप लोग कह सकते हैं, ईस्ट की कोशिकाओं में साथियों क्या पाया जाता है? ये एक प्रकार का एंजाइम पाया जाता है। पहली बात तो जब आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि एंजाइम क्या होता है, एंजाइम मूलतः प्रोटीन होते हैं जो रासायनिक अभिक्रियाओं की गति को कई गुना बढ़ाने का काम करते हैं। समझ पा रहे हैं आप लोग? तो ईस्ट की कोशिकाओं में जाइमेज नाम का एंजाइम होता है जो क्या काम करता है, जो ग्लूकोज को एथिल एल्कोहल में कन्वर्ट कर देता है, और यही वह प्रक्रिया होती है जिसके माध्यम से साथियों शराब बनता है। समझिए।
और वो जो प्रक्रिया होती है ना उसे किण्वन कहा जाता है। ध्यान से समझिएगा, क्या कहते हैं? किण्वन कहते हैं, यानी कि साथियों फर्मेंटेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? फर्मेंटेशन कहते हैं। अब इस बात को एक बार अच्छे तरीके से हमारे साथ समझिएगा, ये क्या है? ये किण्वन एक प्रकार की जैव रासायनिक क्रिया है। ये एक प्रकार की जैव रासायनिक क्रिया होती है, यानी कि बायोकेमिकल रिएक्शन होता है। क्या होता है? एक प्रकार की जैव रासायनिक क्रिया होती है जो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में संभव हो पाती है। क्या? ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में क्या किया जाता है साथियों? इस किण्वन की प्रक्रिया में क्या किया जाता है? नोट लगा के लिखिएगा, सूक्ष्म जीवों की सहायता से जटिल कार्बनिक यौगिकों को, सूक्ष्म जीवों की सहायता से जटिल कार्बनिक यौगिकों को सरल कार्बनिक यौगिकों में तोड़ा जाता है। जटिल कार्बनिक यौगिकों को सरल कार्बनिक यौगिकों में तोड़ा जाता है। जटिल कार्बनिक यौगिकों को सरल कार्बनिक यौगिकों में बदला जाता है या तोड़ा जाता है। तो इस बात को ध्यान से नोट लगा के आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक। और यही किण्वन ही वैसी प्रक्रिया होती है, किण्वन ही ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके माध्यम से शराब बनता है। क्या शराब इस किस प्रक्रिया के माध्यम से बनता है? तो किण्वन के ही माध्यम से बनता है। इसके साथ साथ नोट लगा के लिखिएगा कि पावरोटी किस प्रक्रिया के माध्यम से बनता है? तो पावरोटी भी साथियों इसी प्रक्रिया के माध्यम से बनता है। इसके साथ साथ अगर आप लोगों से हम कहें कि जो बिस्किट उद्योग होता है इसमें भी किण्वन की ही प्रक्रिया का प्रयोग देखा जाता है। तो ऐसे तमाम सारी जो सामग्रियां होती हैं ये फर्मेंटेशन यानी कि किण्वन प्रक्रिया के माध्यम से ही बनता है। समझ पा रहे हैं? तो इस प्रश्न का जवाब आप लोगों को हमने दे दिया। इस प्रश्न का right answer option number C हो जाएगा। याद रखिएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, परीक्षाओं में कई बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा। अब यहां पर आप लोगों के सामने देखिए पांचवें क्वेश्चन में दो स्टेटमेंट रखा गया है। धातुओं और अधातुओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ठीक, पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि जो ब्रास होता है, जो पीतल होता है साथियों, एक प्रकार की ऐसी मिश्र धातु होती है जिसमें तांबे और टिन की जिसमें तांबा और टिन होता है। तो पीतल, तांबे और टिन से बनी हुई एक मिश्र धातु होती है। और किसकी बात कर रहा है? कांसे की बात कर रहा है, ब्रॉन्ज की साथियों बात कर रहा है। ये कह रहा है कि तांबे और जस्ते से बनी हुई एक प्रकार की मिश्र धातु होती है। कह रहा है कि जो विद्युत की सुचालक नहीं है, ऐसा पहला स्टेटमेंट कह रहा है। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि कलईदार लोहा चांदी से लेपित होता है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा अथवा कौन से सही है? इस प्रश्न का जवाब आप लोग दीजिएगा। इन कथनों में से कौन सा कथन, दोनों स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ने के बाद जल्दी से आप लोग बताइएगा कौन सा प्रश्न होगा, इस कौन सा विकल्प होगा इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। ठीक, <clears throat> हाँ, इस प्रश्न का जल्दी से जवाब आप लोग बताइएगा। भाई डाइस्टेज क्या होता है? अगर डाइस्टेज की बात करते हैं पार्थ, तो डाइस्टेज हमारी मुख गुहा से निकलने वाला एक एंजाइम होता है, हमारी माउथ कैविटी में पाया जाने वाला एक एंजाइम है, जहां पर लार ग्रंथियां होती हैं। लार ग्रंथियों से सलाइवा यानी कि लार का सिक्रेशन होता है। और याद रखिएगा ये डाइस्टेज नाम का एंजाइम भी टाइलिन की ही तरह पॉलीसैकेराइड कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है। ये चीजें आप लोगों को बताई गई हैं, ठीक। चलिए गुड मॉर्निंग भाई, सभी का स्वागत है एक बार फिर से Apni Pathshala के इस ऑनलाइन मंच पर। क्या होगा इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब, ध्यान से इसे आप लोग देखिएगा। साथियों अगर मिश्र धातुओं की बात करते हैं, देखिए जैसे कि यहां पर पीतल की बात किया है, किसकी बात किया साथियों? पीतल की बात किया, तो यहां पर ध्यान से आप लोग देखिएगा पीतल क्या है, पीताजी, याद करिएगा पीताजी यानी कि तांबा और जिंक आप लोग बताइएगा। तांबा और जिंक, जिंक को हिंदी में क्या कहते हैं? जस्ता कहते हैं। तांबा को क्या कहते हैं? कॉपर कहते हैं इंग्लिश में। ध्यान से देखिए, क्योंकि ट्रिक हमको यहां पर आप लोगों को सिखानी थी ताकि आपको ये सारी बातें याद रहें। तो पीतल की बात करेगा तो पीतल एक प्रकार की ऐसी मिश्र धातु होती है जो तांबे और जस्ते से बनती है। किससे बनती है? तांबे और जस्ते से बनती है। और अगर बात करते हैं साथियों कांसे की, किसकी बात करते हैं साथियों? अगर कांसा की बात करते हैं तो यहां पर ये किससे बनती है? ये तांबा और टिन से बनी हुई एक प्रकार की मिश्र धातु होती है। किससे? तांबा और टिन से बनी हुई एक प्रकार की मिश्र धातु होती है। भाई एलॉय से क्वेश्चन हमारी परीक्षाओं में पूछा ही जाता है, ध्यान से देखिएगा। अब इसका मतलब पहले स्टेटमेंट की अगर बात करें, देखिए यहां पर हमने आपको बताया कि पीतल तांबा और जस्ते से बनता है, जबकि यहां पर तांबा और टिन लिखा है। अगली बात देखिए, कांसा जो बनता है तांबा और टिन से बनता है, जबकि यहां पर ध्यान से देखिएगा तांबा और जस्ता लिखा हुआ है। इसका मतलब हमारा पहला वाला स्टेटमेंट पूरी तरीके से क्या है? गलत है। ध्यान दीजिएगा, पहला स्टेटमेंट साथियों यहां पर गलत हो गया। जबकि अगर बात करते हैं दूसरे स्टेटमेंट की, ध्यान से देखिएगा, कह रहा है कि कलईदार लोहा चांदी से नहीं, चांदी से नहीं, किससे लेपित होता है? जस्ते से लेपित होता है। किससे भाई? जस्ते से लेपित होता है। अरे आप लोगों ने गैल्वेनाइजेशन का नाम सुना होगा, यशद लेपन का नाम सुना होगा। क्यों ऐसा किया जाता है? लोहे को जंग से बचाने के लिए। लोहे को याद रखिएगा, लोहे को जंग से बचाने के लिए उस पर किसका परत चढ़ाया जाता है, किसकी कलई करी जाती है? चांदी का नहीं बताइएगा, जस्ते का बताइएगा, जिसे यसद कहा जाता है। जस्ते को यसद भी कहते हैं इसका, और उस प्रक्रिया को यसद लेपन कह सकते हैं। किसको? लोहे, लोहे को जंग से बचाने वाली प्रक्रिया को यसद लेपन कहा जाता है, और आप कह सकते हैं उसे इंग्लिश में गैल्वेनाइजेशन, जहां पर चांदी की, चांदी की नहीं जस्ते की परत साथियों चढ़ाई जाती है। इसका मतलब ये दूसरा वाला स्टेटमेंट भी गलत होने के बाद अगर सही बात पूछा है आप लोगों से तो ना तो पहला और ना ही दूसरा, ना तो पहला और ना ही दूसरा इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा साथियों? ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। समझ में आ गई बातें? इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएगा? इस प्रश्न का जवाब साथियों ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। समझ पा रहे हैं आप लोग? इसके अतिरिक्त अगर आप लोग समझें तो जो स्टेटमेंट नंबर वन में मिश्र धातुओं को शामिल किया था, बहुत सारी और मिश्र धातुओं से साथी क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि स्टेनलेस स्टील क्या है, इसी के साथ साथ नाइक्रोम से क्वेश्चन पूछा जाएगा, जर्मन सिल्वर से क्वेश्चन पूछा जाएगा, सोल्डर यानी कि टांके से क्वेश्चन पूछा जाएगा। आगे चलकर इन सभी मिश्र धातुओं की जानकारी आपको हम देते रहेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अब यहां पर छठवां क्वेश्चन आपसे क्या पूछा है, निम्नलिखित में से कौन से वर्टिब्रेटा यानी कि कशेरुकी फाइलम के हिस्से हैं। देखिए आर एच व्हिटकर की साथियों बात करते हैं, जिन्होंने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन को दिया था। किसने? आर एच व्हिटकर साहब ने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन को समझाया था, जिसमें उन्होंने क्या बताया था, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी और एनिमेलिया। उसमें अगर एनिमेलिया वर्ग आप लोग देखते हैं तो यहां पर जिसे वर्टिब्रेटा या कशेरुकी फाइलम आप लोग कह सकते हैं, यहां पर भाई मत्स्य को भी शामिल किया गया। जल स्थलचर का मतलब क्या होता है? उभयचर। क्या होता है? उभयचर को भी शामिल किया गया, यानी कि एम्फीबियंस को शामिल किया गया। उभयचर हमने लिखा है, ठीक। यहां पर सरीसृप यानी कि रेप्टाइल्स को भी शामिल किया गया है, पक्षी को भी शामिल किया गया और स्तनधारी को भी शामिल किया गया। ये सभी वर्टिब्रेटा फाइलम के हिस्से होते हैं। यानी अगर इस प्रश्न का जवाब आप लोगों से पूछेगा तो आपका जवाब क्या आएगा? Option number D. याद रखिएगा आर एच व्हिटकर साहब का फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन ये सर्वमान्य है, सबसे ज्यादा मान्यता इसी क्लासिफिकेशन को मिली हुई है। और ध्यान से साथियों सुनिएगा, इसमें एनिमेलिया वर्ग में जो ये पांच उपवर्ग शामिल किए जाते हैं, इनका डिवीजन, इनका क्लासिफिकेशन तीन आधार पर किया जाता है। पहली बात तो पहला मानक क्या होता है कि इनके हृदय में कितने चैम्बर पाए जाते हैं, कितने कक्ष पाए जाते हैं। दूसरा मानक क्या होगा, इनका इनके शरीर के तापमान के आधार पर भी इनको क्लासिफाइड किया जाएगा। और तीसरा मानक क्या होगा कि इनके द्वारा उत्सर्जी पदार्थों के आधार पर भी साथियों इनको क्लासिफाइड किया जाएगा। ध्यान से इस बात को समझिएगा। जैसे बात करते हैं अगर हार्ट की बात करें, एक चीज आज आप लोगों को हम समझाते, चूंकि ये पहली क्लास है साथियों, इसमें आप लोगों को जो जानकारी मिलती जाएगी उसे आप लोग कॉपी में, कॉपी में नोट जरूर करते चलिएगा। जैसे बात कर लेते हैं कि एनिमेलिया वर्ग में जो ये पांचों उपवर्ग हैं, किनके हृदय में कितने चैम्बर, कितने कक्ष या कितने प्रकोष्ठ पाए जाते हैं, तो आपका जवाब क्या आएगा। अगर साथियों मत्स्य वर्ग की बात करेगा तो मछलियों का हृदय टू चैम्बर का होता है, यानी दो कक्षों से मिलकर बना होता है, एक अलिंद बताइएगा, एक निलय बताइएगा। इसके साथ साथ अगर आपसे बात करेगा किसकी, सरीसृप की बात करेगा और उभयचर की बात करेगा, दूसरा और तीसरा ध्यान से देखिएगा, यानी उभयचर और सरीसृप की बात करेगा तो इनके हृदय में तीन कक्ष या तीन प्रकोष्ठ हुआ करते हैं। लेकिन सरीसृपों में एक अपवाद होता है मगरमच्छ।
मगरमच्छ के हृदय में तीन नहीं चार प्रकोष्ठ हुआ करते हैं, जबकि पक्षी और स्तनधारी वर्ग की साथियों बात करेगा, याद रखिएगा इनके हृदय में चार चैम्बर पाए जाते हैं। बाकी आगे चलकर अगली किसी क्लास में इन तीनों बातों के बारे में जानकारी देंगे, किसे समतापी यानी कि होमोथर्मल कहा जाएगा और किसे असमतापी कहा जाएगा। फिर समझाएंगे कि अमोनोटेलिक जीव किसे कहा जाएगा, यूरियोटेलिक क्या होता है, यूरिकोटेलिक क्या होता है और ग्वानोटेलिक क्या होता है। तो इन सभी की चर्चा आप लोगों से हम करते रहेंगे। तो जो प्रश्न आप लोगों से पूछा गया उसका जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अब कह रहा है कि कीट भक्षी पौधों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ठीक, किसके बारे में प्रश्न पूछा है आपसे, इंसेक्टिवोरस प्लांट्स के बारे में जानकारी चाहता है। अब यहां पर देखिए पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि अमरबेल नामक पौधा कीटों तथा बहुत छोटे जंतुओं को पकड़कर उनका भक्षण करते हैं। आगे आप लोग देखिएगा, दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि कीटभक्षी पौधे नाइट्रोजन की प्राप्ति हेतु इन कीटों को पकड़ते हैं। तीसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि निपेंथीस, ड्रोसेरा आदि अन्य कीटभक्षी पौधे के अंतर्गत आते हैं। क्या होगा इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब? ध्यान से इस प्रश्न का जवाब दीजिएगा और भाई सेशन को आप लोग शेयर जरूर करिएगा। मेरी मेहनत को कुछ और साथियों तक आप लोग जरूर पहुंचाइएगा। किसी भी एजुकेशनल ग्रुप में अगर आप लोग जुड़े हैं तो आप लोगों से अनुरोध रहेगा कि आप लोग इस सेशन को एक बार शेयर जरूर करिएगा। क्या होगा इस सातवें प्रश्न का बिल्कुल सही और सटीक जवाब? तो यहां पर शिवानी ने उत्तर ऑप्शन नंबर डी है भाई, ऑप्शन नंबर डी उत्तर शिवानी का है। मोहित कुमार का उत्तर option number D, Soni Singh ने जवाब ऑप्शन नंबर बी बताया है, पार्थ का भी जवाब ऑप्शन नंबर बी। यहां पर पार्थ ने अपना उत्तर बदल दिया है। ध्यान से इसे आप लोग देखिएगा साथियों। अगर अमरबेल की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, अमरबेल की बात करते हैं, तो ये कोई कैस्कुटा प्लांट की साथियों बात करें, पहली बात तो ये कीट बच्ची पौधा नहीं होता। क्या होता है, एक प्रकार का तना परजीवी होता है। नोट लगा के लिखिएगा, ये क्या होता है, एक प्रकार का तना परजीवी होता है साथियों। ये कोई कीट बच्ची पौधा नहीं है, तनों के माध्यम से, किसी पौधे के तने के माध्यम से वो अपना पोषण प्राप्त करता है। तो पहला स्टेटमेंट यहां पर गलत है। आगे देखिएगा, कीट भक्षी पौधे नाइट्रोजन की प्राप्ति के लिए ही क्या करते हैं, कीटों को पकड़ते हैं और उनको खाते हैं। समझने का प्रयास करिए, इनसे इन्हें मांसाहारी पौधे भी कहा जा सकता है। कीट भक्षी पौधों को मांसाहारी पौधे भी साथियों कहा जा सकता है। ध्यान आप लोग दीजिएगा इस बात का। अगर नाइट्रोजन विकल्पों में ना होगा तो आपका जवाब फास्फोरस या सल्फर की तरफ जाएगा। फास्फोरस व सल्फर आप लोग बता सकते हैं, फास्फोरस व सल्फर आप लोग बता सकते हैं। अब आप कहेंगे सर हमने केवल नाइट्रोजन सुना है, तो आपने बिल्कुल ठीक सुना है साथियों, लेकिन ध्यान से यहां पर पहले पूरी बात हमारी सुनिएगा।
हम आपसे कहना चाहते हैं कि कीट भक्षी पौधे सामान्यतः ऐसी मृदा में उगते हैं जहां पर नाइट्रोजन की कमी होती है। तो नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए ही कीट भक्षी पौधे कीटों का भक्षण करते हैं। समझ पा रहे हैं आप लोग? लेकिन अगर विकल्पों में नाइट्रोजन ना हुआ तो, क्योंकि नाइट्रोजन की ही नहीं, साथ ही साथ फास्फोरस और सल्फर की आपूर्ति भी कीट भक्षी पौधे कीटों के माध्यम से करते हैं। नाइट्रोजन अगर विकल्पों में ना होगा तो जवाब आपका फास्फोरस या सल्फर आएगा। लेकिन अगर पोषक तत्वों की बात करें कि कार्बोहाइड्रेट की आपूर्ति करते हैं इस प्रक्रिया के माध्यम से, कि ना कि प्रोटीन का करते हैं कि वसाओं का या विटामिन का, तो आपका जवाब यहां पर प्रोटीन आएगा। क्यों? क्योंकि प्रोटीन ही ऐसा पोषक तत्व होता है जिसमें साथियों नाइट्रोजन पाया जाता है। दूसरा स्टेटमेंट हमारा पूरी तरीके से सही है। और यहां पर बात करेगा किसकी? नेपेंथीस कुल की बात करेगा, जहां पर एक पौधा कई बार डिस्कस किया जाता है घटपर्णी, जिसे आप पिचर प्लांट के नाम से भी जानते हैं। तो नेपेंथीस कुल का पौधा घटपर्णी, ड्रोसेरा, साथ ही साथ एक और पौधे का नाम जान लीजिएगा यूट्रिकुलेरिया। क्या? यूट्रिकुलेरिया। ये सभी साथियों ऐसे पौधे होते हैं जो क्या काम करते हैं, कीटों का भक्षण करते हैं, यानी कि कीट भक्षी पौधों के अंतर्गत आएंगे। इन तीसरा स्टेटमेंट अगर सही है तो यहां पर हमारे इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हमारे जिन भी साथियों का जवाब है उनका जवाब पूरी तरीके से सही आया है। ऑप्शन नंबर बी ही इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा। अब यहां पर आठवां क्वेश्चन आपसे कहां से पूछा है? लिस्ट वन को लिस्ट सेकंड से सुमेलित करने की बात आ रही है। आपसे प्रश्न पूछा, देखिए एक तरफ लिस्ट वन में कुछ आविष्कार का नाम लिखा है, जबकि लिस्ट सेकंड में इनके आविष्कारक को शामिल किया है। कोशिका की खोज, कोशिका की खोज साथियों 1665 ईस्वी में किसने किया था? रॉबर्ट हुक साहब ने किया था। दरअसल क्या था कि इनको खांसी आ रही थी तो इनका जो सिरप का बॉटल था साथियों उसका ढक्कन खो गया था, तो उस पर उन्होंने क्या किया था, एक लकड़ी का गुटका लगाया हुआ था। समझ पा रहे हैं? जिस पर आगे चलकर इन्होंने क्या देखा, इन मधुमक्खी के छत्ते जैसी आकृति देखी। जब आप मधुमक्खी के छत्तों को देखते हैं साथियों तो उसमें आप छोटे-छोटे कमरों को देख पाएंगे, तो उसे उन्होंने सेल का नाम दिया और सेल एक लैटिन भाषा का ही शब्द है जिसका अर्थ होता है छोटा कमरा। तो कुछ इस प्रकार से कोशिका की खोज करी गई। लेकिन जो कोशिका रॉबर्ट हुक साहब ने खोजा था वो एक प्रकार की मृत कोशिका थी। तो सबसे पहले तालाब के जल में स्वतंत्र रूप से जीवित कोशिका की खोज किसने करी? 1674 ईस्वी में आप कह सकते हैं एंटोनी वान लीवेनहॉक ने ऐसा काम किया था। केंद्रक की खोज साथियों 1831 की बात है, किसने किया था? रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। और ब्लैक रिएक्शन विधि की खोज कैमिलो गोल्गी ने करी थी, जिसके लिए इनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया था। तो ए का चौथा, अब आप देख पा रहे हैं कि यह प्रश्न बहुत आसान सा हो गया। जैसे ही आपने ए का चौथा देखा होगा आपका प्रश्न आराम से हल हो चुका होगा, इस प्रश्न का जवाब आपको मिल चुका होगा साथियों। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ध्यान से देखिएगा, इस प्रश्न का जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहे कि मानव पाचन तंत्र से संबद्ध गतिविधियों में निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है? Which of the following is not involved in the activities related to the human digestive system. ध्यान से देखिए, ये पहला ऑप्शन कह रहा है कि digestion start from the oral cavity. देखिए मुख गुहा को चाहे ओरल कैविटी कहिए, चाहे बक्कल कैविटी कहिए, चाहे माउथ कैविटी कहिए, कह रहा है कि मुख गुहा से ही पाचन प्रारंभ हो जाता है। जी हाँ, कार्बोहाइड्रेट का पाचन हमारे मुख गुहा से ही प्रारंभ हो जाता है। सिलाइवरी एमाइलेज यानी कि टाइलिन नाम का एंजाइम ऐसा काम करता है और ये क्या काम करता है, ये मंड को माल्टोज में कन्वर्ट करता है, यानी कि पॉलीसैकेराइड कार्बोहाइड्रेट को डाइसैकेराइड कार्बोहाइड्रेट में बदलने का काम करता है। यही वह प्रक्रिया होती है जिसकी वजह से पाचन की शुरुआत मानी जाती है। प्रश्न पूछेगा कि कहां से पाचन की प्रक्रिया शुरू होती है, तुम्हारी मुख गुहा से। कौन सा एंजाइम ऐसा काम करता है, तो आपका जवाब आएगा टाइलिन। किस पोषक तत्व का पाचन होता है, तो आपका जवाब आएगा कार्बोहाइड्रेट। तीनों बातों को समझते रहिएगा। क्या प्रोटीन का पाचन हमारे आमाशय से प्रारंभ होता है? बिल्कुल, प्रोटीन का पाचन भी कहां से, हमारे साथियों आमाशय से ही प्रारंभ होता है। आमाशय की दीवारों पर गैस्ट्रिक ग्लैंड्स उपलब्ध होता है। गैस्ट्रिक ग्लैंड्स को हिंदी में क्या कहते हैं? जठर ग्रंथियां कहते हैं। जठर ग्रंथियां जठर रस का स्रावण करती हैं। इस जठर रस में तीन प्रकार के एंजाइम मिलते हैं, पेप्सिन, रेनिन और जठर लाइपेज। इसमें पेप्सिन ही वह ऐसा, वह ऐसा एंजाइम है जो मुख्य तौर पर हमारे आमाशय में प्रोटीन का पाचन करता है। तो प्रोटीन का पाचन क्या हमारी मुख गुहा में होता है? नहीं। क्यों? क्योंकि प्रोटीन को पचाने वाला कोई भी एंजाइम हमारे मुख गुहा में मौजूद नहीं होता है। तो प्रोटीन का पाचन कहां होता है या कहां से शुरू होता है, तो आपका जवाब क्या आएगा? स्टमक यानी कि आमाशय आएगा। आगे देखिए सी वाले विकल्प की बात करते हैं तो कार्बोहाइड्रेट का पाचन क्या है कि ग्रास नली में होता है। क्या ऐसा है? जी नहीं, ग्रास नली और बड़ी आंत, याद रखिएगा ओइसोफेगस और लार्ज इंटेस्टाइन, ये हमारे साथियों, ये हमारे आहार नाल के दो ऐसे भाग होते हैं जहां पर भोजन का पाचन नहीं होता है। तो यही सी वाली बात यहां पर क्या है, गलत है, और जो सही नहीं है यानी कि गलत है उसी की पहचान हम लोगों को करनी है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे देखिए, हमने आप लोगों को भी बोल के बता ही दिया कि गैस्ट्रिक जूस की बात करेगा, जठर रस की बात करेगा तो उसका स्रावण कहां से होता है? आमाशय से ही होता है। इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएगा? Option number C. अगला क्वेश्चन लगाएंगे, बात करेंगे प्रश्न संख्या दसवीं की। निम्नलिखित में से कौन सा सही प्रकार से सुमेलित नहीं है? साथियों ध्यान से देखिएगा, कौन सा सही प्रकार से सुमेलित नहीं है, इसकी पहचान आप लोगों को करनी है। एक तरफ देखिए नाइट्रोजन फिक्सेशन एजेंट को रखा गया है, जबकि दूसरी तरफ उनसे संबंधित यहां पर फसलों को शामिल किया गया है। नील हरित शैवाल की बात करेगा ये एक प्रकार के जैव उर्वरक के रूप में काम करता है। किसके लिए? धान की फसल के लिए, यानी कि नत्रजन स्थिरीकरण यौगिक के रूप में या कारक के रूप में काम करता है, जो किससे संबंधित होता है? धान की फसल से संबंधित होता है। राइजोबियम लेग्यूमिनोसोरम ये एक प्रकार का साथी ऐसा कारक होता है, ये पहली बात तो क्या एक प्रकार का ऐसा बैक्टीरिया है जो दलहनीय पौधों की जड़ों में पाया जाता है और वहां पर नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है। बात करेंगे एजिटोबैक्टर की, साथियों ये किसके लिए? ये गेहूं के लिए यही काम करता है। जबकि एजोला की बात करेगा तो ये मक्के के लिए नहीं बताएंगे, ये भी किसके लिए? धान की फसल के लिए ही साथियों नत्रजन स्थिरीकरण कारक के रूप में प्रयोग में लाया जाता है। तो आपसे पूछा है कौन सा सही प्रकार से सुमेलित नहीं है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब होगा, क्योंकि एजोला हमने अभी अभी आप लोगों को बताया मेज के लिए, मेज के लिए नहीं, ये भी ब्लू ग्रीन एल्गी की ही तरह पैडी के लिए प्रयोग में लाया जाता है। अगला क्वेश्चन दिखाएंगे, बात करेंगे प्रश्न संख्या ग्यारहवें की। निम्नलिखित में से कौन सा एक पृष्ठ तनाव का परिणाम नहीं है? आप लोगों से ऐसा क्वेश्चन पूछा गया। अब समझते हैं कि सबसे पहले सरफेस टेंशन समझते हैं क्या होता है। जैसे मान लीजिए कि किसी पात्र में, किसी बर्तन में साथियों कोई द्रव भरा हुआ है। क्या किसी बर्तन में कोई द्रव भरा हुआ है? ध्यान से देखिए, जैसे मान लीजिए कि इस पात्र में हमने कहा कि पानी भरा हुआ है, ठीक, अब पानी ही भरा है तो समान अणुओं के मध्य में जो आकर्षण बल काम करता है साथियों उसे ससंजक बल कहा जाता है, जिसे इंग्लिश में कोहेसिव फोर्स कहेंगे। देखिए यहां पर इस पानी से भरे हुए पात्र में इसकी सतह पर क्या जो कण मौजूद होंगे ना, ये हमेशा एक खिंचाव बल का अनुभव कर रहे होंगे। क्यों? क्योंकि जो नीचे के कण है ना वो लगातार इन कणों को आकर्षित करते हैं, उसको बैलेंस करने के लिए इन ऊपरी सतह के कणों पर कोई ऊपर की ओर बल नहीं काम करता है। हमने कहा ये सतह फिर हमेशा तनाव की स्थिति में होगा, इसी को क्या कहा जाता है? पृष्ठ तनाव कहा जाता है। जब कोई जल की जो सतह, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हमने जल को ही शामिल किया, मान लेते हैं कोई द्रव की ऐसी खुली सतह जो तनाव का अनुभव करती है, जो तनाव की स्थिति में साथियों होती है ना, उसे क्या कहा जाता है? पृष्ठ तनाव कहा जाता है। और पृष्ठ तनाव एक ऐसी प्रॉपर्टी होती है जिसकी वजह से कोई द्रव की खुली सतह न्यूनतम क्षेत्रफल रखने की प्रवृत्ति धारण करती है। समझ पा रहे हैं? तो पृष्ठ तनाव क्या है हमने आप लोगों को समझा दिया। अब इसके पीछे का कॉन्सेप्ट आप, आप लोग समझिएगा। देखिए दो फैक्टर होते हैं, एक होता है ताप। अगर ताप बढ़ाया जाएगा, ताप बढ़ाने पर क्या होगा? ताप बढ़ाने पर भी साथियों पृष्ठ तनाव घट जाएगा। सरफेस टेंशन नोट लगा के लिखिएगा, ताप बढ़ाने पर भी पृष्ठ तनाव घट जाएगा। और अगर कोई अशुद्धि मिलाते, जैसे जल में कोई अशुद्धि, जैसे डिटर्जेंट पाउडर ही आपने मिला दिया, अशुद्धि मिलाने पर भी क्या होगा साथियों? अशुद्धि मिलाने पर भी यहां पर ध्यान से सुनिएगा, पृष्ठ तनाव घट जाएगा। इस दौरान भी क्या होगा, इस कंडीशन में भी आपका सरफेस टेंशन घट जाएगा, आपका पृष्ठ तनाव घट जाएगा। तो ताप बढ़ाने पर भी पृष्ठ तनाव घट जाएगा और अशुद्धि मिलाने पर भी पृष्ठ तनाव घट जाएगा। इस कंडीशन में साथियों क्या होगा, इस कंडीशन में क्षेत्रफल बढ़ जाएगा। याद रखिएगा, अगर पृष्ठ तनाव घटा तो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। अब यहां पर एग्जाम्पल समझाते हैं आप लोगों को। ये बताइए, एग्जाम्पल के तौर पर याद रखिएगा, वर्षा की बूंदों का लगभग गोलाकार होना, ये सरफेस टेंशन का ही एग्जाम्पल है। केशिकीय उन्नयन यानी कि कैपिलैरिटी की प्रक्रिया, किसी भी किसी भी केश नली में द्रव के ऊपर चढ़ने और नीचे गिरने की प्रक्रिया को साथियों केशिकत्व कहते हैं। याद रखिएगा, केशिकत्व की घटना के पीछे भी सरफेस टेंशन ही जिम्मेदार होता है। दो ऐसे द्रवों की अगर तुलना करते हैं, उसमें से जिसका पृष्ठ तनाव जितना ज्यादा होगा, उसमें आप ये कह सकते हैं केशिक, यानी कि जिसका सरफेस टेंशन जितना ज्यादा होगा वो द्रव केश नली में उतना ही ऊपर चढ़ेगा। तो आप कह सकते हैं कि केशिकत्व की घटना के पीछे भी पृष्ठ तनाव ही जिम्मेदार होगा। अब यहां पर ऑप्शन नंबर सी को अच्छे से समझते हैं, साबुन या डिटर्जेंट के माध्यम से कैसे मैल का दूर होना, कैसे कपड़े साफ हो जाते हैं। देखिए, जब आप किसी पानी में क्या करते हैं, डिटर्जेंट पाउडर को घोलते हैं, हमने यहां पर लिखा उस अशुद्धि को मिलाने के दौरान सरफेस टेंशन घट जाता है, पृष्ठ तनाव घट जाता है। अब उस घोल का क्या होगा, क्षेत्रफल बढ़ जाएगा। अब वो क्षेत्रफल बढ़ने की वजह से वो कपड़े के कोने कोने तक जाकर मैल को खींचकर बाहर करेगा और कपड़ा अच्छे से साफ हो जाएगा। लेकिन कभी-कभी ठंडियों में क्या किया जाता है, आप जानते हैं कि ठंडियों में ऊनी कपड़ों को, रेशेदार कपड़ों को साफ करने के लिए पहले पानी को गर्म करते हैं, फिर उसमें पाउडर डालते हैं। अब इस कंडीशन में क्या, अब देख पा रहे हैं, ताप भी बढ़ा दिया गया, उसमें क्या कर दिया गया, अशुद्धि भी यानी कि डिटर्जेंट पाउडर भी मिला दिया गया। इस कंडीशन में पृष्ठ तनाव और घट जाता है। अब उस रेशेदार कपड़े से मैल और अच्छे तरीके से साफ होगा। आप बताइए, जैसे हम कह रहे हैं कि एक होता है ससंजक बल जो हमेशा समान अणुओं के मध्य में काम करता है, एक होता है असंजक बल जो हमेशा भिन्न भिन्न अणुओं के मध्य में काम करता है। ये जो पानी का घोल, डिटर्जेंट पाउडर का घोल आपने तैयार किया होगा और उसके कपड़ों में जो मैल के कण घुले होंगे या छिपे होंगे, इनके मध्य में कौन सा साथियों आकर्षण बल काम करता है, तो आपका जवाब क्या आएगा, आपका जवाब आएगा असंजक बल, क्योंकि अब यहां पर कणों की प्रकृति समान नहीं है, दो अलग अलग कण हैं। इसके अतिरिक्त भी साथियों आप लोगों को बताएं, अच्छा ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का जवाब क्यों होगा आप लोगों को बताएं, क्योंकि ये किसी द्रव का प्रवाह ये साथियों उसके सरफेस टेंशन पर निर्भर नहीं करता। किसी भी द्रव का प्रवाह ये उसके सरफेस टेंशन पर, पृष्ठ तनाव पर निर्भर नहीं करता। पृष्ठ तनाव के और एग्जाम्पल के तौर पर समझाएं साथियों, जहां पर पानी ठहरा हुआ होता है वहां पर मच्छर के लार्वा पनपते हैं। ऐसा होता है, क्यों ऐसा है? क्योंकि आप जानते हैं कि उसके पीछे सरफेस टेंशन का ही कारक है, सरफेस टेंशन पृष्ठ तनाव, और वहां पर उसकी द्रव की सतह पर मच्छर के जो लार्वा होते हैं वो पनपते हैं। लेकिन क्या करते हैं, अगर केरोसिन तेल का छिड़काव करेंगे, अशुद्धि मिला देंगे, तो सरफेस टेंशन घट जाएगा, उसकी क्षेत्रफल बढ़ जाएगी, लार्वा डूब कर मर जाएगा। वैसे कभी-कभी गैम्बूसिया मछली का भी साथियों प्रयोग करते हैं। तो आप जानते हैं कि जो हमने एग्जाम्पल लिया ये भी पृष्ठ तनाव का एग्जाम्पल है। कोई पतली सुई द्रव की सतह पर तैरती है, क्यों तैर पाती, उसके पीछे भी सरफेस टेंशन का एग्जाम्पल है। तो हमने पूरी बातें आप लोगों को यहां पर बता दी। इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दिखाएंगे, बात करेंगे प्रश्न संख्या यहां पर साथी बारहवें की। निम्नलिखित में से कौन रॉकेट प्रणोदन के आधार हैं? ठीक, यानी रॉकेट का आगे बढ़ना या रॉकेट का उड़ना। ध्यान से समझिएगा, आप जानते हैं साथियों जब रॉकेट को देखा जाए, देखिए अगर रॉकेट की बात करें, रॉकेट का आगे बढ़ना या रॉकेट के उड़ने की साथियों प्रक्रिया की बात करते हैं, आप जानते हैं कि इस कंडीशन में यहां पर तीव्र गैसीय निकास देखा जाता है, उसके पिछले भाग से तीव्र गैसीय निकास देखा जाता है। इस कंडीशन में साथियों होगा क्या, देखिए याद करिएगा न्यूटन के गति विषयक तीसरे नियम को। न्यूटन का गति विषयक तीसरा नियम क्या कहता है कि यदि किसी वस्तु पर आप बल लगाते हैं तो वह वस्तु भी क्या करती है, वह वस्तु भी आप पर बल लगाती है, उतनी ही बल, उतनी ही मात्रा में बल लगाती है, लेकिन विपरीत दिशा में बल लगाती है। Every action has its own reaction, यानी कि अगर आप क्रिया बल लगाते हो तो याद करिएगा उसके फलस्वरूप प्रतिक्रिया बल भी लगेगा। समझ पा रहे बातों को? विशेष, सुप्रिया, शिवानी, कृष्णा, सुगम, गुलसैफी, मोहित, शकील, सभी लोग बताएं क्या ये बातें सारी आप लोगों को समझ में आ रही हैं? ध्यान से मेरी बात को समझने का प्रयास करिए। यदि किसी वस्तु पर साथियों बल लगाते हो, वह वस्तु भी उतनी ही मात्रा में बल लगाएगी लेकिन विपरीत दिशा में बल लगाएगी। ये है न्यूटन के गति विषयक तीसरे नियम का एग्जाम्पल, मतलब तीसरे नियम का पूरा कॉन्सेप्ट। अब एग्जाम्पल के तौर पर यहां पर रॉकेट का आगे बढ़ना आप देख सकते हो। कैसे देख सकते हो? हमने कहा भाई इस रॉकेट के माध्यम से इसके पिछले भाग से लगातार गैसों को तेजी से छोड़ा जाता है, जिससे होता क्या है, अगर इन गैसों को तेजी से पीछे की ओर धकेला जाएगा तो फलस्वरूप ये गैसें इस रॉकेट को आगे की ओर धक्का देंगे, जिससे ये रॉकेट आगे बढ़ता जाता है। तो आपने एक समझ लिया कि ये रॉकेट का आगे बढ़ना न्यूटन के तीसरे नियम से संबंधित होगा, जिसे एक्शन रिएक्शन लॉ यानी कि क्रिया प्रतिक्रिया का नियम कहेंगे। दूसरी बात क्या होगी, लगातार ईंधन साथियों अगर जलता रहेगा, ईंधन के जलने से क्या होगा, इसका द्रव्यमान भी कम होता रहेगा, जिससे ये और आगे और तेजी से बढ़ता जाएगा। ये बात कहाँ जाती है, ये संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर साथियों आधारित होती है। याद रखिएगा साथियों आप सभी लोग कि संवेग संरक्षण का जो सिद्धांत होता है ना, ये न्यूटन के गति विषयक दूसरे और तीसरे नियम को मिलाकर प्राप्त होता है। तो यहां पर याद रखिएगा रॉकेट प्रणोदन यानी कि रॉकेट का उड़ना या आगे बढ़ना, ये कोणीय संवेग संरक्षण और फेरल के नियमों से कतई संबंधित नहीं है। केवल न्यूटन के गति विषयक तीसरे नियम और संवेग संरक्षण के नियम पर यह आधारित होता है। तो पहला और दूसरा जिस जगह पर लिखा होगा इस प्रश्न का बिल्कुल सही और क्या हो जाएगा, सटीक जवाब हो जाएगा। अभी यूपी आरओ एआरओ के एग्जाम में जो कि 11 फरवरी को साथियों संपन्न हुआ है ना, याद रखिएगा ये प्रश्न पूछा गया था और इन प्रश्नों को कई बार हमने क्लासेस के दौरान हल भी कराया है। अगला क्वेश्चन दिखाएंगे, बात करेंगे प्रश्न संख्या साथियों तेरहवें की। देखिए कह रहा है कि थर्मस फ्लास्क में लंबे समय तक एक तरल गर्म रहता है या गर्म या ठंडा रहता है। जैसे कि हम क्या लेते हैं भाई, जो थर्मस बॉटल हम लोग लेते हैं उसमें आप देखते हैं कोई पदार्थ लंबे समय तक कोई तरल पदार्थ गर्म या ठंडा बना रहता है, क्योंकि ऊष्मा की कोई हानि अथवा प्राप्ति नहीं होती है। किस माध्यम से नहीं होती है, जल्दी से आप लोगों को बताना है। साथियों अगर आप थर्मस बॉटल देखते हो ना तो वो दो बॉटल का बना होता है। क्या होता है वो साथियों, दो बॉटल का बना होता है। देखिए उसमें जो अंदर वाली बॉटल होती है उसका बाहरी लेयर और जो बाहर वाली बॉटल होती है उसका अंदर का जो लेयर होता है वो किसका बना होता है, कांच का बना होता है। किसका, कांच का बना होता है। कांच क्या है ये आप जानते हैं भाई, ये आप कह सकते हैं कि धातु होते हुए भी ये विद्युत की कुचालक होती है, सुचालक नहीं होती है। यानी कि कांच जो है ये बैड कंडक्टर होती है हीट और इलेक्ट्रिसिटी की, जिसकी वजह से ना तो ऊष्मा की हानि चालन विधि के माध्यम से संभव हो पाएगी, ना ही संवहन और विकिरण के माध्यम से संभव हो पाएगी। इस वजह से इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। याद रखिएगा चालन, संवहन, विकिरण इन तीनों के माध्यम से ऊष्मा का क्षय साथियों नहीं होता है। इस वजह से थर्मस बॉटल में कोई भी तरल पदार्थ लंबे समय तक ठंडा या गर्म बना रह सकता है। समझ पा रहे हैं? इस बात का ध्यान रखिएगा। और अगर इस प्रकार से ऊष्मा का क्षय हो जाता या ऊष्मा का स्थानांतरण हो जाता तो ये कह सकते थे कि भाई बहुत जल्द कोई गर्म पदार्थ है वो ठंडा हो सकता है, या अगर ठंडा होता एनवायरनमेंट बाहर का साथियों गर्म होता तो गर्म भी हो सकता था। अच्छा, ऊष्मा स्थानांतरण की साथियों तीन विधियां होती हैं, यहाँ पर कंडक्शन कर लीजिएगा। ऊष्मा स्थानांतरण की साथियों तीन विधियां होती है, ध्यान से इसे देखिएगा। अब ये टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ऊष्मा के स्थानांतरण की तीनों विधियों से क्वेश्चन पूछा गया है। बात करते हैं साथियों चालन की, किसकी बात करते हैं, चालन की बात करते हैं जिसे कंडक्शन कहा जाता है, ठीक। बात करते हैं संवहन जिसे कन्वेक्शन कहा जाता है, और बात करते हैं विकिरण की जिसे क्या बोला जाता है, रेडिएशन साथियों बोला जाता है। ऊपर सब लिखा भी गया है, ध्यान से देखिएगा। अगर बात करेगा ठोस पदार्थों में तो ठोस पदार्थों में याद रखिएगा, ठोस पदार्थों में साथियों ऊष्मा का स्थानांतरण किस विधि के माध्यम से होता है, चालन के माध्यम से होता है। और अगर तरलों की बात करेगा, तरल का मतलब यहां पर द्रव भी शामिल होगा और गैस भी शामिल होगी, ठीक। यानी कि तरलों में ऊष्मा का स्थानांतरण साथियों संवहन विधि के माध्यम से होता है। और याद रखिएगा ऊष्मा संचरण की ऐसी विधि जहां पर माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, माध्यम के साथ भी चल पाएगा और बिना माध्यम के चलेगा, उस विधि का नाम क्या होता है? विकिरण होता है। अब समझिएगा एग्जाम्पल कैसे पूछेगा। पूछेगा वायुमंडल का गर्म होना किस विधि पर आधारित होता है। साथियों याद रखना, वायुमंडल का गर्म होना संवहन विधि पर आधारित होता है। भाई वायुमंडल क्या है? गैसों का एक मिश्रण होता है। गैस कहां पर शामिल होंगी? तरलों में शामिल होगी ना। एक और एग्जाम्पल पूछता है रेफ्रिजरेटर में, याद रखिएगा साथियों, रेफ्रिजरेटर में जो है फ्रीजर हमेशा ऊपर की तरफ क्यों बनाते हैं? क्योंकि गर्म वायु हल्की होती है, हल्की होकर ऊपर उठती है, तो उसको ठंडा करने के लिए रेफ्रिजरेटर में फ्रीजर को हमेशा ऊपर बनाते हैं। सूर्य इत्यादि की, जैसे मान लीजिए कि ठंडियों में हम क्या करते हैं भाई, छत पर बैठकर धूप सेकने का काम करते हैं ताकि शरीर को गर्म किया जा सके। तो आप जानते हैं कि सूरज की ऊष्मा हम तक कैसे पहुंचे, किस विधि के माध्यम से पहुंचेगी, तो आपका जवाब क्या आएगा? विकिरण आएगा। आशा करते हैं कि इन सभी बातों को आपने ठीक तरीके से समझ लिया होगा। इन तीनों विधियों से खूब क्वेश्चन पूछा गया। अगला क्वेश्चन लगाएंगे, यहां पर ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित में से किन्हें प्रकाश की तरंग प्रकृति के जरिए वर्णित नहीं किया जा सकता। सरल शब्दों में साथियों समझिएगा, कौन सी वह बातें हैं, प्रकाश की वह कौन सी परिघटनाएं होती हैं जिनको तरंग के आधार पर उसकी व्याख्या नहीं की जा सकती है। ध्यान से देखिएगा, अगर आपको हम बताएं साथियों, देखिए प्रकाश के पास आप लोग जानते हैं इसकी द्वैत प्रकृति होती है। जब आपसे बात करेगा प्रकाश के कणिका सिद्धांत की, बोलेगा प्रकाश के कणिका सिद्धांत को किसने समझाया था, यानी प्रकाश कणों के रूप में होता है, ये कण मानकर उसकी व्याख्या किसने करी थी, तो सबसे पहले साथियों ये कणिका सिद्धांत को समझाने का काम किसका था, देकार्ते का था। लेकिन इसकी स्पष्ट व्याख्या किसने करी, इसकी स्पष्ट व्याख्या न्यूटन साहब ने करी, जिसके लिए अगर आपसे प्रश्न पूछेगा कि फिर न्यूटन, अगर विकल्पों में देकार्ते ना हुआ और ऐसा प्रश्न पूछा कि न्यू कि प्रकाश के कणिका सिद्धांत का प्रतिपादक कौन है, तो आपका जवाब क्या आएगा, न्यूटन ही आएगा। वैसे प्रकाश के कणिका सिद्धांत को समझाने का श्रेय किसको जाता है, न्यूटन को ही जाता है, क्योंकि इन्होंने स्पष्ट व्याख्या करी थी। अगर आपसे प्रश्न पूछेगा साथियों प्रकाश के तरंग सिद्धांत की व्याख्या किसने करी, ध्यान से देखिएगा, प्रकाश के तरंग सिद्धांत की व्याख्या किसने करी, तो आपका जवाब साथियों यहां पर हाइगेंस आएगा। क्या आएगा आपका जवाब साथियों, हाइगेंस आएगा। तो प्रकाश को किस रूप में, तरंग के रूप में मानकर इसको समझाने का प्रयास किसने किया था, हाइगेंस ने किया था। जबकि एक होता है प्रकाश का क्वांटम सिद्धांत, प्रकाश का क्वांटम सिद्धांत, जहां पर साथियों प्रकाश को छोटे-छोटे ऊर्जा के छोटे-छोटे बंडल्स यानी कि फोटान के रूप में समझा गया, तो उसका जवाब क्या आप लोग देंगे, उसका जवाब यहां पर आइंस्टीन आप लोग बताइएगा। क्या बताइएगा, आइंस्टीन आप लोग बता सकते हैं, ठीक, यानी कि क्वांटम सिद्धांत की जब बात करेगा तब।
अब यहां पर इस प्रश्न की बात करते हैं। देखिए, प्रकाश की तरंग प्रगति के जरिए आप परावर्तन की व्याख्या कर सकते हैं, पोलराइजेशन यानी कि ध्रुवीकरण की व्याख्या कर सकते हैं, विवर्तन की व्याख्या कर सकते हैं, लेकिन यहां पर ध्यान से समझना, प्रकाश विद्युत प्रभाव साथ ही साथ साथियों क्रॉम्पटन प्रभाव, प्रकाश विद्युत प्रभाव और क्रॉम्पटन प्रभाव की व्याख्या तरंग सिद्धांत के आधार पर नहीं की जा सकती, और यहां पर पूछा उस आधार पर की जा सकती है, तो आपका जवाब क्या आएगा? पहला, दूसरा और चौथा, ऐसा ऑप्शन नंबर साथियों डी में लिखा गया। याद रखिएगा ये प्रश्न पूछा गया, याद रख लीजिएगा कि तरंग सिद्धांत के जरिए प्रकाश विद्युत प्रभाव और क्रॉम्पटन प्रभाव की व्याख्या नहीं की जा सकती। इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। और आज के सेशन का ये लास्ट क्वेश्चन आप सभी साथियों की स्क्रीन बोर्ड पर लग चुका है। बताइएगा साउंड एबव विच लेवल, किसकी बात किया है? डेसिबल में पूछा है। It's called dangerous noise pollution, किस स्तर पर यानी कि डेसिबल में अधिक की ध्वनि खतरनाक ध्वनि प्रदूषण कहलाती है? 30 डेसिबल, 40 डेसिबल, 60 डेसिबल या 80 डेसिबल। बताएं क्या होगा इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। शकील, गुलसैफी, शिवानी, विशेष, नगीन, कृष्णा, मानसी। इस प्रश्न का जवाब आप सब लोग तेजी से हम तक पहुंचाइएगा। क्या होगा इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब? बिल्कुल यहां पर 80 डेसिबल आप लोग बताइएगा क्या होगा भाई, 80 डेसिबल। साथियों जब भी आपसे प्रश्न पूछेगा ध्वनि की तीव्रता की इकाई क्या है, क्या प्रश्न पूछेगा? अगर आपसे प्रश्न पूछेगा ध्वनि की तीव्रता की इकाई, ध्वनि की तीव्रता की इकाई क्या है, तो आपका जवाब क्या आएगा? डेसिबल। याद रखिएगा डेसिबल एक प्रकार की इकाई होती है, लेकिन डेसिबल छोटी इकाई होगी। अगर बड़ी इकाई की बात करेगा तो आप लोग जवाब क्या दीजिएगा? बेल, और बेल के 10वें भाग को ही डेसिबल कहा जाता है। जब आपसे प्रश्न पूछेगा कि ध्वनि की तीव्रता को मापने वाली मशीन, यहां पर आपसे अगर मशीन की साथी बात करेगा, किसकी? मशीन की बात करेगा, तो आपका जवाब क्या आएगा? आपका जवाब साथियों ऑडियोमीटर आएगा। क्या आएगा आपका जवाब? यहां पर ऑडियोमीटर होना चाहिए। ठीक, चलिए अब यहां पर प्रश्न की बात करते हैं साथियों, ध्यान दीजिएगा डब्ल्यू एच ओ के अनुसार, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार अगर 45 डेसिबल की तीव्रता है किसी ध्वनि की तो उसे ध्वनि प्रदूषण के अंतर्गत काउंट नहीं करेंगे। लेकिन याद रखिएगा यानी कि ये सामान्य स्तर माना जाता है, लेकिन अगर 80 डेसिबल या उससे अधिक की तीव्रता है तो ये मानकर चलिएगा कि डब्ल्यू एच ओ ने इसे खतरनाक ध्वनि प्रदूषण के रूप में क्या किया है, परिभाषित किया है। वैसे अगर सामान्य वार्तालाप की बात करें या फुसफुसाहट की साथियों बात करें, इन सभी बातों को एक बार तेजी से देख लीजिएगा। अगर फुसफुसाहट की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? फुसफुसाहट की बात करते हैं, तो इसकी तीव्रता लगभग आप कह सकते हैं कि 20 से 30 डेसिबल हो सकती है। अगर बात करेगा साथियों सामान्य वार्तालाप की, किसकी बात करेगा? सामान्य वार्तालाप की बात करेगा तो आपका जवाब 30 से 40 डेसिबल आएगा। ठीक, अगर आपसे पूछेगा गुस्से में बातचीत, गुस्से में बातचीत की साथियों बात करेगा तो आपका जवाब क्या आएगा? आपका जवाब आएगा 40 से 50 या 60 डेसिबल। ठीक, ये डिपेंड करता है कि कितना गुस्से में आप लोग बात कर रहे हैं। अगर यंत्र कारखाने की बात करेगा, यंत्र कारखाने की साथी बात करेगा तो ये 80 डेसिबल की तीव्रता दर्शाएगा। ठीक, अगर यहीं पर ऑर्केस्ट्रा की साथियों बात करेगा तो इसकी तीव्रता कितनी आती है? ये मानी जाती है साथियों लगभग 110 डेसिबल के आसपास। और इसी के साथ साथ अगर जेट उड़ान की साथियों बात करें, जेट विमान या जेट उड़ान की बात करते हैं तो लगभग 140 डेसिबल। अब यहाँ पर इन सारी बातों से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा ही गया है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आशा करेंगे कि इन सभी बातों को आप नोट करके लिखेंगे। हाँ, ध्यान से देखिएगा, इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? 80 डेसिबल। तो इस प्रकार से आज के इस अपने पहले सेशन में हम सभी लोगों ने 15 के 15 प्रश्नों को अच्छे तरीके से हल कर लिया है। ठीक, ध्यान से इसे आप लोग देखिएगा, ये 15 के 15 प्रश्न आप लोगों को खूब अच्छे तरीके से बता दिया गया। भाई कृष्णा, बार बार कॉपी पेस्ट करने की आवश्यकता नहीं है, एक बार अगर आप कमेंट करते हो तो हमें दिख जाता है। ठीक, तो चलिए इसी प्रकार से हम क्या करेंगे कि विज्ञान के छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट को आपको प्रश्नों के माध्यम से समझाते रहेंगे, जिससे एक मजबूत तैयारी आप कर सकते हैं। याद रखिएगा, प्रश्न जो भी मिलेंगे बिल्कुल एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेवेंट होंगे और टू द पॉइंट होंगे। जो भी व्याख्या यहां पर आप लोगों को प्रश्नों के माध्यम से जोड़ कर दी जाएगी वो आपके लिए बहुत ज्यादा साथियों आवश्यक होगी, महत्वपूर्ण होगी। इसे आप लोग अपनी कॉपी में लगातार नोट करते चलेगा और अपने समय को खूब अच्छे तरीके से यूटिलाइज करिएगा। आप लोग वक्त के दरिया की एक बूंद भी व्यर्थ ना जाने पाए, वक्त के दरिया की एक बूंद भी व्यर्थ ना जाने पाए। इंसान है, ठोकरें खाकर ही तो सीधा चला करता है, और जब तक ना पड़े पत्थर पथौड़े की चोट तब तक पत्थर भी कहा भगवान बना करता है। अरे चीर कर आगे बढ़ जाए जो धाराओं को, सही मायनों में जिंदगी वही जिया करता है। अपना खूब ख्याल रखिएगा, मस्त रहिएगा, खुश रहिएगा और व्यस्त रहिएगा। हम मुलाकात करेंगे परसों अपनी इसी क्लास में बिल्कुल सुबह 9 बजे। चलिए, आप सभी ने हमें अंत तक सुना, इसके लिए आप सभी का आभार, धन्यवाद आप सभी का।